Hello everyone, welcome to English for all. आज हम पढ़ेंगे एक short story जिसका नाम है the new dress और इस short story को लिखा था Virginia Woolf ने। दोस्तों, ये कहानी है मैबल नाम की एक शर्मीली लड़की की। एक दिन क्या होता है, मैबल क्लैरिसा डैलोवे की पार्टी में जाती है। क्लैरिसा डैलोवे ने पार्टी ऑर्गेनाइज करी है और उसमें मैबल को भी बुलाया गया है। तो मैबल पार्टी के लिए तैयारी करती है, एक New Dress ख़रीदती है और उस New Dress को पहनकर जाती है। लेकिन मैबल को बहुत टेंशन हो रही है। मैबल हर टाइम अपनी New Dress के बारे में सोचे जा रही है। ये ड्रेस उस पर अच्छी लग रही है या नहीं लग रही। मैबल को लगता है कि उसकी ड्रेस पार्टी के लिए अप्रोप्रिएट नहीं है। मैबल पार्टी में जाती है, Mrs. Dalloway से मिलती है जिन्होंने पार्टी को ऑर्गेनाइज़ किया है, और फिर मैबल अपने आप को शीशे में देखने लगती है। शीशे में अपने आप को देखकर मैबल और भी ज़्यादा परेशान होने लगती है। उसे लगता है कि उसने गलत ड्रेस पहन ली है और पता नहीं लोग उसके बारे में क्या सोच रहे होंगे, उसकी ड्रेस को सोच के क्या-क्या कमेंट्स कर रहे होंगे। अब दोस्तों, मैबल को ऐसा लगने लगता है कि पार्टी में जितने भी लोग हैं ना, वो सभी लोग मैबल को घूर घूर कर देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि ये लड़की कितनी ज़्यादा वाहियात लग रही है इस ड्रेस में, कितनी बुरी लग रही है इस ड्रेस में। ऐसा मैबल को लगता है, ऐसा है नहीं लेकिन ऐसा उसे लग रहा है। मैं आपको बता दूं, जो शर्मीला इंसान होता है ना, वो इसी तरह का होता है। शर्मीला बंदा हर टाइम यही सोचता रहता है कि सभी लोग उसको नोटिस कर रहे हैं और उसके बारे में उल्टा सीधा सोच रहे होंगे। शर्मीला इंसान सोचता रहता है कि कहीं उससे कुछ गलत ना हो जाए, कहीं लोग उसका मजाक ना बना दें। तो यही हाल मैबल का भी है। मैबल अपने आप को डांटती है, अपने आप को समझाती है, अपने आप से बातें करती है कि सही तरह रहो, क्यों इतना घबरा रही हो। अच्छा, एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, ये जो short story है ये stream of conciousness टेक्निक में लिखी गई है। अब stream of conciousness क्या होता है इसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। फ़िलहाल आप इतना समझ लो, जब हम अपने आप से बातें करने लगते हैं उसको stream of conciousness बोलते हैं। जैसे मैबल भी अपने आप से बातें कर रही है, यहाँ पर कोई और दूसरा कैरेक्टर नहीं है, जो कुछ भी चल रहा है मैबल के अंदर चल रहा है। मैबल को लगता है कि उसकी ड्रेस ओल्ड फैशनड है, उसको पछतावा होने लगता है क्योंकि मैबल न्यू फैशनड ड्रेस को अफोर्ड नहीं कर सकती थी, उसके पास इतने पैसे नहीं थे।
इसी वजह से उसने येलो कलर की सिल्क ड्रेस को परचेज़ किया जो कि अफोर्डेबल थी, लेकिन उसका जो पैटर्न था वो ओल्ड फैशन था। मैबल अपने आप को बुरा भला बोलने लगती है, अपने आप को बुरा भला कंस्टेंटली बोले जा रही है और अपने आप को टॉर्चर कर रही है। मैबल बोलती है कि वो बहुत ही बेवकूफ़ है और अगर पार्टी में सभी लोग उसकी बुराई कर रहे हैं ना, उसका मजाक उड़ा रहे हैं, तो ये बिल्कुल सही है, क्योंकि मैं ये सब डिज़र्व करती हूँ, मैं डिज़र्व करती हूँ ये बुराई, ये मजाक। पार्टी में एक लड़की होती है जिसका नाम है रोज़ शॉ। रोज़ शॉ ने बहुत ही अच्छी स्टाइलिश ड्रेस पहन रखी है। रोज़ शॉ मैबल की तारीफ़ करती है और कहती है कि तुमने तो बहुत अच्छी ड्रेस पहन रखी है, लेकिन मैबल को यकीन नहीं होता। मैबल सोचती है कि रोज़ उसकी तारीफ़ करके उसका मजाक उड़ा रही है, उसका मजाक उड़ाना चाह रही है। मैबल इतना ज़्यादा टेंशन में है, इतना बर्डन है उसके माइंड के ऊपर। रीडर्स जब पढ़ते हैं तो रीडर्स को लगता है कि मैबल करेक्टर का मानसिक संतुलन ठीक नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। दरअसल मैबल बहुत ही ज़्यादा शर्मीली है, जैसा मैंने आपको बताया। इसके बाद दोस्तों मैबल एक मेल गेस्ट से मिलती है और उसे बोलती है कि मैंने अच्छी ड्रेस नहीं पहन रखी, मैं कितनी ओल्ड फैशन लग रही हूँ। लेकिन मेल गेस्ट कहता है कि नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, तुम अच्छी लग रही हो। अब मैबल सोचने लगती है कि मैंने मेल गेस्ट से क्यों पूछा, ऐसा क्यों पूछा उससे, पता नहीं वो मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा। कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो सोच रहा हो कि मैंने उसे फंसाने के लिए ऐसा बोला हो, कहीं वो सोच रहा हो कि मैं उसे फंसाना चाहती हूँ, ये मेरी एक ट्रिक हो कि मैं अपनी बुराई करूँ, फिर वो मुझे ठीक करे और मेरी तारीफ़ करने लगे, कहीं वो ऐसा ना समझने लगे। दोस्तों यही परेशानी होती है शर्मीले लोगों की। ये लोग अपने माइंड में पता नहीं क्या-क्या सोचने लगते हैं, जबकि ऐसा कुछ होता नहीं है रियलिटी में, लेकिन ये लोग ओवर थिंकिंग करते हैं। अब मैबल उन हसीन पलों को याद करने लगती है जो उसने अपनी पूरी ज़िंदगी में बिताए हैं। मैबल सोचती है कि उसकी शादी होने वाली है और उसके होने वाले हस्बैंड की परमानेंट जॉब है, सिक्योर जॉब है। मैबल सोचती है कि जो अच्छा वक्त उसने अपनी ज़िंदगी में गुजारा है, पता नहीं ये अच्छा वक्त दोबारा उसे नसीब होगा भी या नहीं, पता नहीं ये अच्छा वक्त ज़िंदगी में दोबारा देखने को मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। और फिर मैबल फ़ैसला करती है कि अब वो अपनी ज़िंदगी में खुश रहेगी।
वो अपने अच्छे वक्त को दोबारा से लेकर आएगी। मैबल सोचती है कि वो एक बुक ख़रीदेगी जिसे पढ़कर वो अपने आप को इम्प्रूव करेगी, अपनी पर्सनैलिटी को इम्प्रूव करेगी। इसके बाद मैबल Mrs. Dalloway के पास जाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया, Mrs. Dalloway ने पार्टी को होस्ट किया है। तो मैबल Mrs. Dalloway से मिलती है और कहती है कि मैंने पार्टी को बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया और यहीं पर ये short story ख़त्म हो जाती है। आपको ये short story कैसे लगी मुझे कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।